The Invisible Man chapter three Hindi summary. अगले दिन अजनबी का सामान आया। इसमें छह बक्से मोटी मोटी किताबें और बहुत सी क्रेट्स थीं। अजनबी अपने सामान के लिए आया ही था कि बग्घी के मालिक का कुत्ता उस पर झपट पड़ा और उसके दस्ताने और पैजामे को फाड़ डाला। अजनबी अपने कमरे में भागा और मिस्टर हॉल भी गए, पर किसी अजीब चीज़ ने उन्हें रोक दिया। अजनबी ने बक्सा खोला, उसमें अजीब तरह की छोटी बड़ी बोतलें थीं। अजनबी अपना काम कर ही रहा था कि मिसेस हॉल आ गई और उन्हें लगा कि अजनबी की तो आँखें ही नहीं हैं, पर अजनबी ने उन्हें दरवाजे के बाहर कर दिया। चैप्टर फोर। मिसेस हॉल को अजनबी से परेशानी हो रही थी, पर अजनबी उन्हें धन देकर चुप कर देता था। अजनबी को अकेला रहना अच्छा लगता था। वह जल्दी बाहर नहीं आता था, किसी से कुछ बोलता भी नहीं था। अपने व्यवहार की वजह से वह पूरे शहर में चर्चा का एक विषय बन गया था। पर मिसेस हॉल कहती हैं कि वह एक वैज्ञानिक है। कुछ लोग तो सोचते हैं कि वह अपराधी है। मिस्टर कस, जो वहाँ के चिकित्सक थे, वह उस अजनबी के बारे में जानना चाहते थे। वह नर्स फंड के बहाने अजनबी के पास चले गए। मिसेस हॉल उन दोनों की बातें सुन रही थीं। उन्होंने चीखने की आवाज़ के साथ मिस्टर कस को बाहर आते हुए देखा। मिस्टर कस वहाँ से भाग खड़े हुए। मिस्टर कस भागते भागते उस जगह के पादरी मिस्टर बंटिंग के पास पहुँच गए और अजनबी के बारे में सब कुछ बताने लगे। चैप्टर फाइव। लगभग सुबह चार बजे मिसेस बंटिंग दरवाजे के खुलने और बंद होने की वजह से जाग गईं। किसी के पैरों की आवाज़ को सुनकर उन्होंने समझा कि कोई चोर है और मिस्टर बंटिंग को जगाया। मिस्टर बंटिंग ने अपने हाथ में एक डंडा उठाया और दबे पाँव सीढ़ियों के रास्ते नीचे गए। उन्होंने धीरे धीरे स्टडी रूम की तरफ़ अपने कदम बढ़ाए। उन्होंने आवाज़ तो सुनी, पर वहाँ कोई दिखाई नहीं दे रहा था। उन्होंने आवाज़ सुना कि कोई उनके सिक्कों को छू रहा है, पर वह पूरे कमरे में खोजते हैं, पर वहाँ कोई मिल ही नहीं रहा था। Please like and subscribe.